अब दूसरा टॉपिक पे आता हूँ सर, ये लास्ट टॉपिक है मेरा। सर इज़राइल फ़लस्तीन जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था सर, इसमें मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ सर कि अ, मैंने देखा कि मुस्लिम के दो मतलब दो जगह पे बँट गए हैं। एक होते हैं जो सऊदीया का सपोर्ट कर रहे हैं, एक होते हैं जो तुर्की कहते हैं कि नहीं रजब तैयब उर्दोगान सही कर रहा है, एक कहते हैं कि नहीं-नहीं अ, शाह मोहम्मद बिन सलमान सही कर रहा है। तो सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि सर दोनों तो वही कर रहे हैं। एक कहा जाता है कि सऊदी अरब धीरे-धीरे इज़राइल को सपोर्ट करता है, वो कहता है कि नहीं-नहीं रजब तैयब देखो इतना बात करता है, हालाँकि बहुत सारी रिपोर्टें मैंने देखा है, जो कि रजब तैयब उर्दोगान अ अ, इ इज़राइल के प्राइम मिनिस्टर से मिलता है, उसकी एम्बेसी है, फ्री वीज़ा है, ये सभी मैंने देखा है कि झ कितना झूठ है, कितना सच है मुझे नहीं पता। लेकिन जो हिंदुस्तान में या इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो नैरेटिव चल रहा है एक सऊदीया का जो अ, सऊदीया का सपोर्ट वो कर रहे हैं जो अहले सलफ़ हैं या अहले हदीस है, इस प्रकार के वहाबिज़्म जिसे बोलते हैं। और बाकी जो है ना वो सर इख़वानी हुए, ख़ारिजी हुए या मैं मोहम्मद अ, नदवी साहब हुए अ, जो अभी फ़िलहाल उनकी मैंने तक़रीर सुना, वो लोग भी कहते हैं नहीं-नहीं सऊदीया सऊदीया पूरी तरीके से बिक चुके हैं। और जो दूसरा मुख़ालिफ़त है सर, वो ये कहता है कि नहीं-नहीं, सऊदीया अपना प्लान लेके चलता है या आगे लेके चलता है। हम ये नहीं कि अब एक एक मैं मौलाना की बात सुना था, वो कह रहे थे कि देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने सब्र से काम लिया। ये नहीं कि कहा कि मैं मोहम्मद हूँ तो वो अबू जहल से जाके लड़ लिए या काबा में जाके लड़ लिए सबसे उ पहले ही दिन लड़ लिए या मदीना गए तो मदीना पहले ही दिन लड़ लिए, ये नहीं किया। या रोमन से जाके खुद जाके लड़ने लगे, नहीं पहले उन्होंने प प्रचार किया, फिर उसके बाद जब अपनी ताकत आई, फिर जब उनको जब तब तब उन्होंने किया, तब रिएक्ट किया, तब रोमन से गए लड़ने। ये नहीं कि पहला दिन हुआ, पहले दिन जाकर लड़ लिए। तो सर ये तो हमें लगता है कि सर जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट के मुसलमान हैं, उनमें सर जानकारी की या तो अभाव है या तो कमी है सर। हालाँकि मौलाना की मैं बात सुना था, तो आप क्या सोचते हैं सर?
नहीं तो इसमें कौन सी नहीं तो इसमें कौन सी कोई ऐसी उन्होंने कोई गिदड़ सिंगी दे दी है? कौन सी इसमें? ज़ाहिर बात है यही कहेंगे ना कि यार जो स्ट्रैटेजी बनाओ अच्छी स्ट्रैटेजी बनाओ फिर अपने दुश्मन को हराओ। इसमें कोई और वो अगले दुश्मन भी आपका यही कर रहा है उन्होंने भी स्ट्रैटेजी बनाई है। वो भी आपकी पिटाई कर रहे हैं एक स्ट्रैटेजी के हिसाब से। तो जो इसराइल जो सऊदी अरब तुर्की का जो मामला इसमें कोई शक की बात नहीं है कि सऊदी अरब जो है वो इसराइल के ऊपर आंख बंद करके बैठा हुआ है। उसकी वजह है कि जो आपके जो वली अहद हैं, जो आपके जो शहजादे हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो जो है क्राउन प्रिंस जो है वो वो इसराइल से एरियल उनसे मिलते इससे मिलते रहे नेतन्याहू से, वो उससे मिलते रहे और बल्कि सऊदी अरब में मिले थे पाँच छः महीने पहले। तो उनके इसमें तो कोई अभी एक मैं वीडियो देख रहा था, अभी एक वीडियो सर्कुलेट हो रही थी यूएई के किसी किसी शहजादे की, इसराइली को वो इंटरव्यू दे रहे थे, वो कह रहे थे इसराइली जो जो इसराइली फौजी हैं वो हमारी पूरी दुनिया के इंसानियत के हीरो हैं। तो वो जो <laughs> वो जो उसका इंटरव्यू कह रहा था है? वो उस, उसको भी हैरत हुई कि तू इतना आगे चला गया हमारी चापलूसी में। सो you know
नहीं नहीं सर नहीं। हाँ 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 जी सर, बोले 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 आप बोले।
तो उसमें तो तो जो अरब जो है और उसमें यूएई को भी बीच में शामिल कर लें सऊदी अरब और यूएई ये तो इसमें कोई शक की बात ही नहीं है कि ये प्रो इसराइल है। अर्दुगान जो है आपका उसको अलहदा से कीड़ा है वो भी हमेशा ज़ाहिर बात है क्योंकि टर्क है वो उनकी अपनी एक हिस्ट्री ऑटोमैन है तो वो भी एक लीड लेना चाहते हैं वो भी अपनी एक चार्ज लेना चाहते हैं। तो इसमें तो कोई शक की बात नहीं कि दो अपोजिट व्यूज़ हैं। और पाकिस्तान अब इंडिया के मुसलमानों की तो खैर कोई कोई यानी एज अ स्टेट उनकी कोई इतनी वैल्यू नहीं। वहाँ ये वैल्यू है कि आपने उनको रोका हुआ है। जैसे मोदी जी ने वो मैंने वो बल्कि छेड़ना था इनको ठहरो ज़रा वो मैंने वो दिखाना था कि किस तरह थोड़े से इनकी ट्रोलिंग हो जाए ना भक्तों की। भक्त कहते हैं ना इंडिया स्टैंड्स विद इसराइल। तो मोदी तो जो उसने बेंजामिन नेतन्याहू ने उसने कोई एक ट्वीट की जिसमें उसने सारे लोगों को thank you बोला जिन्होंने उन कंट्रीज़ को ना जिन्होंने उसका साथ दिया। तो बेंजामिन नेतन्याहू ने उसमें इंडिया के झंडे को नहीं लगाया बीच में। तो उसकी वजह है, उसने ऑब्वियसली नहीं लगाया इंडिया के झंडे को क्योंकि उसे, उसे पता है कि बहुत सारे आपके जो इंडिया में बहुत सारे मुसलमान रहते हैं और इंडिया इसी वजह से मोदी जी जो है खुल के एक न्यूट्रल पोजीशन लेते हैं मोदी जी। इंडिया ये देखें thank you for resolutely standing with Israel and supporting our right to self defence तो ये बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा था इसमें ऑस्ट्रेलिया का झंडा भी लेकिन इसमें इंडिया का झंडा उसे कहीं नहीं लगाया। <laughs> तो भक्त बेचारे यहाँ पे we stand with we stand with Israel तो ये फ़ायदा है आपका मुसलमानों का। आप आपके पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे तो खैर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से ये फ़ायदा है कि मोदी जी ने खुल के उनका साथ नहीं दिया लेकिन जो पाकिस्तानी है वो तो इसमें कोई डिवीज़न है ही नहीं कि वो प्रो पैलेस्टाइन है और वो अगेंस्ट इसराइल है और इसमें कोई कोई शक की बात ही नहीं है। चलें।
नहीं नहीं सर नहीं सर एक और बात एक और बात।
बस बस।
सर यहाँ तक सर सर एक और बात एक और बात। सर जहाँ तक आपने कहा है कि यूएई जो है तो वो उन मौलाना ने कहा था कि यूएई और यूएई में अगर कुछ होता है तो उसको सऊदीया को क्यों ब्लेम करते हैं? और जब अगर कुछ जॉर्डन में कुछ होता है तो उसे सऊदीया को क्यों ब्लेम करते हैं? ये उनका मानना है सर कि सऊदीया तो ऐसा कुछ नहीं कहा मान लीजिए यूएई में मंदिर बन रहा है तो ये तो सऊदीया की गलती नहीं ना है। या आप अगर जॉर्डन में कुछ होता है तो ये तो सऊदीया गलती।
नहीं लेकिन वो नहीं वो दो नहीं लेकिन वो दोनों मिले हुए हैं ना दोनों दोनों एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं ना। यूएई जो है वो वो, वो सऊदी अरब के पट्टी पे ही चलता है ना तो इसमें तो खैर कोई शक की बात नहीं है ना वो तो दोनों भाई भाई हैं। सऊदी अरब और यूएई तो बिल्कुल साथ साथ है ना इसमें तो कोई है ही नहीं।
थोड़ी बहुत जो आपकी डिफरेंसेस हैं वो तो होंगे, ज़ाहिर बात है एक वो एक वो थोड़ा सा अलहदा कंट्री है यूएई यूनियन है, फेडरेशन है, लेकिन वो हैं तो उनकी इंटरनेशनल मामलों में तो वो हमेशा इकट्ठे ही होते हैं। कोई मुझे फैसला बताएं जो जो यूएई का डिफरेंट हो उसके साथ, सऊदी अरब के साथ, या वाइस वर्सा, कोई भी नहीं आपको मिलेगा। वो, वो दोनों एक ही जैसे हैं। चलें, बहुत शुक्रिया, thank you. मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।